Hello everyone, this is Rupesh Kumar and welcome you all in this IIT JAM 2017 PHYSICS PAPER SOLUTION. आज अपन IIT JAM 2017 PHYSICS के पेपर सॉल्यूशन का सेक्शन ए का कुछ क्वेश्चन देखेंगे जो पार्ट वन के बाद रह गया था। उसमें क्वेश्चन नंबर 14 है। पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन है, वन सेकेंड, ओके, क्वेश्चन है the integral of the vector A rho phi z is equal to 40 by rho cos phi rho cap. Standard notation for cylindrical coordinates is used over the volume of a cylinder of height L and radius R naught is. दोस्तों ये जो एक वेक्टर दिया हुआ है आप देख पा रहे होंगे कि ये सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम में दिया हुआ है, जहाँ पे रो जो है वो रेडियल डायरेक्शन को, रेडिय, रेडियस को इंडिकेट करता है एंड फाई एजीमुथल एंगल है दोस्तों, और रो कैप क्या है, रेडियल डायरेक्शन, रेडियस के अलोंग डायरेक्शन है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे कह भी दिया है standard notation for cylindrical coordinate system. दोस्तों ये जो वेक्टर ए है इसका वॉल्यूम निकालना है, वॉल्यूम इंटीग्रल निकालना है over the cylinder of height L and radius R naught. इस वेक्टर ए का दोस्तों वॉल्यूम इंटीग्रल निकालना है, लेकिन उस सिलेंडर के लिए निकालना है जिसका हाइट एल है दोस्तों, रेडियस कितना है आर नॉट. देखिए आप यहाँ पे एक चीज़ गौर कर सकते हैं कि जो ऑप्शंस हैं, ऑप्शन जो है वो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के टर्म्स में है। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के जो यूनिट वेक्टर है आई जे और के कैप, उनके टर्म में आंसर है। तो सबसे पहले अपने को ये जो रो कैप आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे जो यूनिट वेक्टर है क्वेश्चन में, वेक्टर में, वो सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम में है। तो अपन सबसे पहले इस यूनिट वेक्टर को कार्टेशियन कोऑर्डिनेट के unit vector I J K cap में कन्वर्ट कर लेंगे ताकि आंसर हमारा इसी टर्म में है जैसा कि ऑप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग रो कैप का ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन यूज करेंगे आई कैप जे कैप के टर्म में, सीधा हम यूज करेंगे, यहाँ पे ड्राइव नहीं करेंगे। उसके बाद इसका वॉल्यूम इंटीग्रल लेंगे। तो आइए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। ओके, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये वेक्टर दिया हुआ है, हाइट एल दिया हुआ है, रेडियस आर नॉट दिया हुआ है सिलेंडर का। अपने हमने लेट अस सपोज कर लिया कि integral I is equal to volume integral A D V, sorry यहाँ पे डॉट नहीं होगा, volume integral A D V होगा, ठीक है। ये स्केलर है, elementary volume is scalar quantity, तो माफ़ कीजिएगा यहाँ पे। उसके बाद देखिए वॉल्यूम इंटीग्रल में देखिए तीन पार्ट होते हैं, तीन इंटीग्रल आ जाएंगे, जीरो से आर नॉट एक रेडियस के लिए, एक फाई के लिए जीरो से टू पाई और एक जीरो से एल हाइट के लिए, ठीक है। और ए के जगह पे देखिए हमने इसको रख दिया forty by rho cos phi, और रो कैप का देखिए हमने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट यूज कर लिया cos phi I cap plus sine phi J cap. दोस्तों ये रो कैप का कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में ट्रांसफॉर्मेशन करने पे वैल्यू होता है, और जो एलिमेंट्री वॉल्यूम है डी टाउ, देखिए वो डी वी या डी टाउ जो भी आप माने उसका वैल्यू होता है दोस्तों सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम में एलिमेंट्री वॉल्यूम कितना होता है, rho d rho d phi d z. यहाँ पे ये डॉट नहीं है दोस्तों, माफ़ कीजिएगा इसके लिए, ये सिर्फ ए डी डी वी है, ठीक है, स्केलर प्रोडक्ट है। तो अब आइए देखते हैं आगे।
हमने क्या किया, इस दोनों पार्ट को दोस्तों अलग अलग कर लिया। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जैसे इस 40, देखिए यहाँ से रो रो पहले कट गया, उसके बाद ये 40 कॉस फाई बचा और इधर क्या बचा दोस्तों, d rho d phi d z. ये 40 कॉस फाई और d rho d phi d z, ये पूरा टर्म को एक बार कॉस फाई आई कैप के साथ मल्टीप्लाई करेंगे और बीच में प्लस का साइन होगा और फिर उसके बाद एक बार साइन फाई जे कैप के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो मेरे पास दो सेपरेट इंटीग्रल दोस्तों आ गया, देखिए मल्टीप्लाई करने पे आप देख पा रहे होंगे। उसके बाद हमने क्या किया, जो कांस्टेंट है उसको हमने बाहर ले लिया। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये 40 आई कैप, 40 और आई कैप को हमने कॉमन ले लिया। जीरो से आर नॉट जो रेडियस का इंटीग्रल है दोस्तों डी रो के लिए हो जाएगा, जीरो से एल जो हाइट का है वो डी जेड के लिए हो जाएगा। सेपरेट कर लिया हमने इंटीग्रल को, और cos square phi d phi जो है ये जीरो से टू पाई लिमिट हो जाएगा, ठीक है। ये तीनों इंटीग्रल को सेपरेट कर लिया। प्लस यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर्टी जे कैप यहाँ पे भी उसको अलग कर लिया, और जीरो से are not D rho, zero से एल डी जेड और जीरो से two pi sine phi cos phi d phi, ठीक है। फाई वाला को एक साथ, जेड वाला को एक साथ, रो वाला को एक साथ सेपरेट कर लिया। अब इन इंटीग्रल को हम एक एक करके दोस्तों क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे और आइए देखते हैं इसका क्या वैल्यू आता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि ये जो डी रो है उसका इंटीग्रेशन हो जाएगा रो, और लिमिट जीरो से आर नॉट तो आर नॉट माइनस जीरो तो आर नॉट बचेगा, ठीक है। उसी तरह डी जेड लिमिट है जीरो से एल तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, एल हो जाएगा। देखिए यहाँ पे कॉस स्क्वायर फाई का सीधा इंटीग्रेशन हम लोग नहीं कर सकते हैं तो उसको ब्रेक करना पड़ेगा। का कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का जो सॉरी ट्रिगोनोमेट्री का जो फॉर्मूला है दोस्तों, cos square phi is equal to कितना होता है, one plus cos two phi divided by two, उसमें हमने इसको ब्रेक कर दिया, ठीक है, और इंटू डी फाई। उसके बाद आप देख सकते हैं जो सेकेंड टर्म है उसे फोर्टी जे अपना बाहर में है, उसी तरह डी रो जीरो से आर नॉट आर नॉट हो गया, ये डी जेड जीरो से एल एल हो गया। और यहाँ पे हम देखिए वन बाई टू से डिवाइड कर दिया और टू से मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ पे इस टर्म को अगर टू से आप डिवाइड करेंगे और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फ़ायदा क्या होगा कि ऊपर में ये क्या बन जाएगा, साइन टू फाइव, क्योंकि आपको मालूम है two sine phi cos phi कितना होता है दोस्तों, साइन टू फाइव। तो साइन टू फाइव का इंटीग्रेशन करना थोड़ा आसान हो जाता है। तो देखिए हमने उस फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर दिया। आ, अब आगे देखते हैं इसको हम क्या कर रहे हैं। आप यहाँ पे देख रहे होंगे forty I cap R naught L और ये टू, सबको यहाँ पे हमने एक साथ लिख दिया। टू से देखिए हमने फोर्टी को काट भी दिया तो ट्वेंटी हो गया। उसके बाद यहाँ पे इंटीग्रल इंटीग्रेशन को हमने अलग अलग कर लिया, जीरो से टू फाइव, ये डी फाइव एक बार वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, एक बार कॉस टू पाई के साथ, तो प्लस जीरो से two pi cos two phi d phi is equal to sorry plus ये forty j cap R naught L और ये वन बाई टू को भी यहाँ पे देखिए हमने लिख दिया है। ये जीरो से two pi sine two phi d phi हो गया, क्योंकि two sine phi cos phi दोस्तों कितना होता है, साइन टू फाई होता है, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो साइन टू फाई है दोस्तों उसका वैल्यू कितना होता है, साइन टू फाई का वैल्यू होता है minus cos two phi by two. तो इस इंटीग्रल का जब अपन लिमिट लेंगे दोस्तों जीरो से टू पाई तो ये कितना हो जाएगा, एक मिनट दोस्तों काफ़ी नॉइज आ रही है।
ओके, सो अब अपन देखते हैं यहाँ पे कि ये जो साइन टू फाई है दोस्तों उसका इंटीग्रेशन कितना हो गया, माइनस कॉस टू फाई, और ये टू फाई चूँकि उस पर टू कांस्टेंट है तो टू डिवाइड हो गया। इस माइनस को और इस टू को माइनस वन बाई टू को हमने कॉमन ले लिया और ये जीरो से टू पाई लिमिट रख दिया। आप देख सकते हैं कितना बन गया, cos four pi minus cos zero, तो वन माइनस वन कितना हो गया दोस्तों, जीरो, तो minus one by two into zero. तो ये चूँकि इंटीग्रल पूरा जीरो हो गया तो दोस्तों ये पूरा टर्म को ये क्या कर देगा, जीरो कर देगा। मतलब जो सेकेंड टर्म था दोस्तों पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब बचा ये फर्स्ट टर्म, यहाँ पे हम देखिए जीरो से टू पाई डी फाई का इंटीग्रेशन का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, टू पाई हो जाएगा। यहाँ पे कॉस टू फाई का integration sine two phi by two हो गया और ये लिमिट है जीरो से दोस्तों टू पाई। आप यहाँ पे देख सकते हैं वन बाई टू हमने कॉमन ले लिया और ये साइन टू फाई का लिमिट रखा तो sine four four pi minus sine zero. दोस्तों साइन फोर पाई का वैल्यू जीरो होता है और साइन जीरो का भी जीरो, तो zero minus zero, zero into one by two, ये टर्म पूरा जीरो हो गया, बचा सिर्फ we are left with only two pi. तो दोस्तों इधर हमारे यहाँ टू के काटने के बाद twenty R naught L I cap, twenty R naught L I cap, twenty R naught L I cap और ये टू पाई, तो टू पाई मल्टीप्लाई होगा तो forty pi R naught L I cap. तो इस तरह से जो हमारा वॉल्यूम इंटीग्रल का वैल्यू है दोस्तों over the cylinder of height L and radius R naught is how much, forty pi R naught L I cap. ठीक है, तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो गिवन ऑप्शंस हैं उसमें ऑप्शन डी इसका बेस्ट और करेक्ट ऑप्शन है, that is forty pi R naught L I cap, यानी कि ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये भी बढ़िया क्वेश्चन था दोस्तों मॉडर्न फिजिक्स से। Consider Rydberg hydrogen like atoms in a highly excited state with n around 300। देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि इनिशियली कोई एक्साइटेड एटम है, स्टेट है जो एन इक्वल टू कितना पे है, 300 पे है। ठीक है, wavelength of radiation coming out of these atoms for transition to the adjacent states. दोस्तों इनिशियली एटम्स जो है वो एन इक्वल टू 300 स्टेट पे है। कह रहा है कि क्या होगा वेवलेंथ उस रेडिएशन का जब ये जंप करेगा जस्ट एडजेसेंट स्टेट पे, ट्रांजिशन करेगा जस्ट एडजेसेंट स्टेट। दोस्तों एडजेसेंट स्टेट मतलब क्या होता है, जस्ट उसके नीचे वाला। ठीक है, यानी एन इक्वल टू 300 को अगर एन वन मान लें इनिशियल स्टेट दोस्तों, तो हमारा फाइनल स्टेट कितना होगा, एन एफ कितना होगा दोस्तों, 299। ये हमारा जस्ट क्या होगा, एडजेसेंट स्टेट। तो क्वेश्चन में कह रहा है कि एटम एन इक्वल टू 300 से जस्ट एडजेसेंट स्टेट में ट्रांजिशन कर रहा है, यानी कि फाइनल स्टेट एन एफ कितना हो जाएगा दोस्तों, 299। तो पूछ रहा है कि जो इस दौरान रेडिएशन रिलीज होगा उसका वेवलेंथ कितना होगा, किस रेंज में होगा। ठीक है, देखिए उन्होंने कह रखा है कि अगर लैम्डा पिकोमीटर में आया तो गामा रेज होगा, अगर लैम्डा नैनोमीटर में आया तो अल्ट्रावायलेट रेज होगा, अगर माइक्रोमीटर में आया तो इंफ्रारेड रेज होगा, और अगर मीटर में आया तो वो आर एफ होगा। ठीक है, तो आइए हम लोग लैम्डा निकाल लेते हैं और देखते हैं वो किस रेंज में है। ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग अपन आंसर को मार्क करेंगे।
इसके लिए अपन बहुत ही बेसिक फार्मूला लगाएंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबको ये फार्मूला मालूम होगा, I hope so, Bohr atomic theory of model से, हाइड्रोजन लाइक एटम, ठीक है। One by lambda equal to होता है R into one by N F square minus one by N I square. दोस्तों यहाँ पे लैम्डा वेवलेंथ है और आर क्या है, रिजबर्ग कांस्टेंट है, जिसका वैल्यू होता है one point zero nine seven into ten to the power seven per metre. N F और एन आई दोस्तों इनिशियल और फाइनल स्टेट है। तो इनिशियली हमारा जो एटम है दोस्तों इनिशियल स्टेट कितना है 300, और जस्ट एडजेसेंट स्टेट में क्या कर रहा है, ट्रांजिशन कर रहा है दोस्तों, तो हमारा फाइनल स्टेट कितना हो जाएगा एन एफ 299। दोस्तों इस तरह से हमारा एन एफ 299 हो गया और एन आई कितना हो गया 300। तो उस वैल्यू को और आर का वैल्यू अपने कांस्टेंट मालूम है, इसको यहाँ पे देखिए दोस्तों हम पुट कर रहे हैं, ठीक है। उससे पहले हम इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लिए इस इक्वेशन को, तो ये बन गया N I square minus N F square by N I square N F square. अब देखिए हम यहाँ पे आ, इसको रिवर्स कर ले रहे हैं, रेसिप्रोकल ले रहे हैं, तो ये लैम्डा इज इक्वल टू, चूँकि वन बाई लैम्डा है तो रेसिप्रोकल लेने पे लैम्डा इज इक्वल टू ये वन बाई आर हो जाएगा और ये भी उल्टा हो जाएगा, यानी N I square N F square by N I square minus N F square. अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने आर का वैल्यू पुट कर दिया one point zero nine seven ten to the power seven, N I का value three hundred, N F two ninety nine. जब इन सारा वैल्यू को पुट करके दोस्तों इसको आप अच्छा से स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे तो आप पाएंगे कि जो लैम्डा यानी वेवलेंथ है ट्रांजिशन का वो कितना आ रहा है 1.22 मीटर आ रहा है, ठीक है, ऐसा यूनिट में आ रहा है 1.22 मीटर है, मतलब ये मीटर वाला रेंज वेवलेंथ मीटर में आ रहा है। इसका मतलब हमारा जो ऑप्शंस है उसमें ये ऑप्शन करेक्ट मैच कर रहा है कि वेवलेंथ लगभग मीटर में है, something metre, lambda is approximately something metre, that is 1.22 metre, यानी कि ऑप्शन डी दोस्तों हमारा क्या है इसका करेक्ट आंसर है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। ओके दोस्तों थर्मोडायनेमिक्स का ये एंट्रोपी का क्वेश्चन है और कंसेप्ट के व्यू से ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। Consider two identical finite isolated systems of constant heat capacity C at temperature T1 and T2, where T1 is greater than T2. दोस्तों यहाँ पे कह रहा है कि दो सिस्टम है, आइसोलेटेड फाइनाइट आइडेंटिकल सिस्टम है। Initially at temperature T1 and T2 है, जहाँ पे T1 greater than T2 है, और इन लोग का कांस्टेंट हीट कैपेसिटी इसका भी C है, इसका भी C है, इतना डाटा दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं। An engine works between them until their temperature becomes equal. इनके बीच एक इंजन ई काम करता है दोस्तों तब तक जब तक इनका टेम्परेचर बराबर ना हो जाए। Taking into account that the work performed by the engine will be maximum if the process is reversible.
The value of W max is. दोस्तों रिवर्सिबल प्रोसेस में क्या होता है कि total change in entropy zero, total change in entropy is how much, zero. ये रिवर्सिबल प्रोसेस का दोस्तों प्रॉपर्टी है, देखिए यहाँ पे लिख भी दिया है। तो अपने को बताना है कि इस इंटायर प्रोसेस के दौरान मैक्सिमम वर्क डन कितना होगा, और वो ऑप्शन टी वन, टी टू और सी के टर्म में है। तो चूँकि यहाँ पे एक हिंट दिया है कि रिवर्सिबल प्रोसेस अपने को एज्यूम करना है, मतलब टोटल चेंज इन एंट्रोपी कितना होगा, जीरो होगा। तो आइए देखते हैं, कुछ कंसेप्ट लगाते हैं। ये कंडीशन दिया हुआ है कि एक इनिशियली टी वन पे है और एक इनिशियली टी टू पे है, सी दोनों का हीट कांस्टेंट है। तो चूँकि रिवर्सिबल प्रोसेस है दोस्तों, तो नेट चेंज इन एंट्रोपी कितना होगा, जीरो होगा। मतलब according to question delta S equal to zero, total delta S, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, एंट्रोपी का एक फॉर्मूला होता है चेंज इन एंट्रोपी का, C L N T two by T one, कितना होता है T two by T one, जहाँ पे टी टू फाइनल टेम्परेचर है और टी वन इनिशियल टेम्परेचर। दोस्तों ये इंजन तब तक काम कर रहा है जब तक इनका टेम्परेचर इक्वल ना हो जाए, और मान लेते हैं कि जो इनका फाइनल टेम्परेचर होगा, दोनों का जो सेम टेम्परेचर होगा वो टी एफ है, ठीक है। तो देखिए फाइनल टेम्परेचर दोनों का टी एफ हो जाएगा और इनिशियल इसका टी वन है और इसका इनिशियल टी टू है। तो एंट्रोपी का देखिए यहाँ से इस फार्मूला को लगाइए पहला के लिए, C L N T F by T one plus C L N T F by T two is equal to zero, ठीक है। Total net change in entropy zero. अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि हमने सी कॉमन ले लिया तो ये क्या बन गया, L N T F by T one plus L N T F by T two is equal to zero. अब आप देख सकते हैं कि आप एक लॉगरिथमिक आइडेंटिटी याद रख सकते हैं, या फिर आपको याद होगा कि L N A plus L N B जो होता है दोस्तों एल एन ए बी होता है, ठीक है, L N A into B हो जाता है। तो L N A plus L N B कितना हो जाएगा, एल एन ए बी हो जाएगा, मतलब L N T F by T one into T F by T two. ये T F T F T F square हो गया और नीचे टी वन टी टू हो गया, ठीक है। और बाहर में बच्चों सी कांस्टेंट कॉमन है, एंड ऑल द एंटिटी और quantity must be equal to zero since the process is reversible. अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये सी उधर जाके जीरो हो गया, तो ये इधर बचा L N T F square by T one T two equal to zero. इस एल एन को उठा के उधर ले जाएंगे तो exponential to the power zero हो जाएगा, इधर बचेगा T F square by T one T two, और चूँकि हम लोग को मालूम है ई का पावर जीरो का वैल्यू वन होता है, तो इस तरह से T F square divided by T one T two का वैल्यू कितना हो गया दोस्तों, वन हो गया। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि टी एफ का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, root under T one into T two, क्योंकि ये टी वन टी टू दोस्तों उठ के इधर चला जाएगा, तो T F square equal to T one T two, तो T F equal to under root T one into T two. अब हम लोग को फाइनल टेम्परेचर मिल गया सिस्टम का दोस्तों, तो अब अपन यहाँ पे क्या निकाल सकते हैं, वर्क डन निकाल सकते हैं, ठीक है। कि जब इंजन दोनों का टेम्परेचर को इक्वल कर दिया और कितना इक्वल किया, T F equal to under root T one T two, तो इतना टेम्परेचर करने में उसको कुछ वर्क डन करना पड़ा होगा। उस मैक्सिमम वर्क डन को देखिए कैसे लिखते हैं दोस्तों। मैक्सिमम वर्क डन का एक फॉर्मूला होता है सी डी टी, ठीक है, change in temperature, C into change in temperature. तो डब्ल्यू मैक्स इक्वल टू पहला के लिए कितना काम करेगा, सी दोनों का हीट कैपेसिटी दोस्तों सी है और change in temperature T one minus T F plus C into change in temperature दूसरा के लिए T two minus T F. ये दोस्तों टोटल नेट वर्क डन होगा, ठीक है, और इसी को मैक्सिमम वर्क डन भी बोल रहे हैं। आप देखिए यहाँ से सी कॉमन ले लेंगे तो ये कितना हो जाएगा T one plus T two minus two T F और C T one plus T two minus two और टी एफ का वैल्यू कितना है दोस्तों root under T one T two. देखिए ये T one plus T two minus two under root T one T two का आप क्या लिख सकते हैं, root T one minus root T two का होल स्क्वायर और सी कॉमन है। तो दोस्तों ये डब्ल्यू मैक्स का फार्मूला है और यही आपका करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। दोस्तों यहाँ से हमने T one plus T two two under root T one T two को कैसे लिखा, root T one minus root T two का होल स्क्वायर। आशा करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं कि जब आप under root T one minus under root T two इस पूरा का होल स्क्वायर को तोड़ेंगे दोस्तों तो ए इस ए माइनस बी का होल स्क्वायर में तोड़ेंगे तो रूट टी वन का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, टी वन हो जाएगा, प्लस रूट टी टू का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, टी टू हो जाएगा, और minus two T one T two, तो root T one root T two, तो उसको एक साथ लिख सकते हैं रूट टी वन और ये टी टू, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से T one plus T two minus two under root T one T two का आप क्या लिख सकते हैं, root T one minus root T two का होल स्क्वायर। तो आप इस तरह से देख सकते हैं कि जो इस क्वेश्चन का फाइनली हमारा आंसर है वो कितना है दोस्तों, C time root under T one minus T two का होल स्क्वायर। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों ये भी क्वेश्चन IIT JAM का 2017 का, आ, इसको अपन स्टेटिस्टिकल मैकेनिक्स के क्वेश्चन बोल सकते हैं। ओके, कह रहा है white dwarf star has volume V and contains n electron so that the density of electron is small n equal to capital N by V. Small n क्या पे क्या है दोस्तों, number density, number of electrons per unit volume, ठीक है। Taking the temperature of the star to be 0 Kelvin, the average energy per electron in the star is epsilon naught equal to 3 h cut square by 10 m, 10 m 3 pi square n to the power 2 by 3, where m is the mass of the electron. The electronic pressure in the star is. दोस्तों किसी एक इलेक्ट्रॉन का एवरेज एनर्जी जो है, एक पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन का एवरेज एनर्जी इतना दिया हुआ है और आपको इन सारे इलेक्ट्रॉन्स पे लगने वाला प्रेशर को बताना है कि वो कितना होगा in terms of E naught, ठीक है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आइए देखते हैं इसका सॉल्यूशन। दोस्तों एवरेज एनर्जी एक इलेक्ट्रॉन का इतना दिया हुआ है, three h cut square by ten m three pi square n to the power two by three. हमने देखिए यहाँ पे क्या किया, three h cut square by ten m को रहने दिया और ये three pi three n आप देख सकते हैं थ्री पाई स्क्वायर, देखिए three pi square. Small N को दोस्तों हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये नंबर डेंसिटी है, number of electron by volume, capital N by V हो जाएगा। तो देखिए कैपिटल एन बाई वी और पूरा का पावर टू बाई थ्री था, तो कैपिटल एन को अंदर में ही रहने दिया और नीचे में भी का पावर टू बाई थ्री को लेके उसको हमने अलग कर दिया, वन बाई वी का पावर टू बाई थ्री, ऐसा हम कर सकते हैं। और इसको हमने क्या मान लिया दोस्तों, इक्वेशन वन मान लिया। अब आप देखिए जो टोटल एनर्जी होगा दोस्तों, टोटल एवरेज एनर्जी होगा सारा इलेक्ट्रॉन का, वो कितना होगा, एन इंटू ई नॉट होगा, क्योंकि आपको मालूम है कि एक इलेक्ट्रॉन का एवरेज एनर्जी था, तो सारे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन टोटल कितना है, क्वेश्चन में बोला है एन है, कैपिटल एन। तो टोटल एनर्जी कितना हो जाएगा एवरेज एनर्जी सारे इलेक्ट्रॉन पे दोस्तों, U in equal to N E naught. अब अपने को सारे इलेक्ट्रॉन्स पे लगने वाला प्रेशर निकालना है, तो सारे इलेक्ट्रॉन पे लगने वाला अगर एनर्जी मिल गया तो हम लोग प्रेशर निकाल सकते हैं। देखिए दोस्तों ये स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स में ड्राइव एक बहुत ही फेमस फार्मूला है कि P is nothing but minus doh U by doh V। आप इसको बहुत ही आसानी थर्मोडायनेमिक्स इक्वेशन का भी यूज करके आप निकाल सकते हैं। तो P इक्वल टू दोस्तों होता है minus D U by D V। तो डी यू यू कितना है दोस्तों, एन ई नॉट है, तो माइनस एन और ये E naught D E naught by D V। दोस्तों we volume है, वी के रिस्पेक्ट में अपने को यहाँ डिफ्रेंशिएट करना है इस ई नॉट को। देखिए आप यहाँ पे ई नॉट का वैल्यू देख सकते हैं, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक दोस्तों कांस्टेंट है, इसमें भी इन्वॉल्व नहीं है, सिर्फ वन बाई वी का पावर टू बाई थ्री का ही डिफ्रेंसिएशन होगा वी के रेस्पेक्ट में। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक सेकेंड, ओके ये आप देख सकते हैं कि ये पूरा कांस्टेंट है, तो ये कितना हो जाएगा minus N three H cut square by ten M three three N pi square two power two by three, और ये वॉल्यूम जो था दोस्तों भी का पावर टू बाई थ्री नीचे में, तो उसका minus two by three V का पावर माइनस फाइव बाई थ्री हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि उसको हम क्या कर रहे हैं, peak is equal to two by three N three H cut square by ten M three N pi square का power two by three one by V का पावर टू बाई थ्री और वन बाई, देखिए भी का पावर जो माइनस फाइव बाई थ्री था उसको नीचे लाएंगे तो वन बाई वी का पावर प्लस फाइव बाई थ्री हो जाएगा, और उसको आप इंडिविजुअली ऐसा लिख सकते हैं वन बाई वी का पावर टू बाई थ्री और वन बाई वी, ठीक है। इन लोग को ऐड करेंगे तो वी का पावर फाइव बाई थ्री हो जाएगा। हमने ऐसा इसलिए किया क्योंकि ये जो अंडर ब्रैकेट टर्म है ये क्या बन जाएगा, आप देख सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन वन, ये जो अंडर ब्रैकेट टर्म है फ्रॉम इक्वेशन वन, वो अंडर ब्रैकेट टर्म क्या बन जाएगा, एप्सिलॉन नॉट बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये जो टर्म था ये एप्सिलॉन नॉट बन गया, ये टर्म एप्सिलॉन नॉट बन गया, ये one by V, one by V, यहाँ पे two by three capital N, two by three capital N. अब चूँकि स्मॉल एन इक्वल टू क्या होता है दोस्तों, कैपिटल एन बाई वी, तो ये कैपिटल एन बाई वी मिलके, वन सेकेंड, ये कैपिटल एन और ये वी मिलके क्या बन गया दोस्तों, नंबर डेंसिटी स्मॉल एन बन गया। तो two by three, two by three small N और ये एप्सिलॉन नॉट, ये एप्सिलॉन नॉट। तो टोटल जो एवरेज इलेक्ट्रॉनिक प्रेशर है टोटल इलेक्ट्रॉन पे लगने वाला दोस्तों कितना आ गया, two by three N time E naught, जहाँ पे ई नॉट क्या है, एक इलेक्ट्रॉन का एवरेज एनर्जी है, स्मॉल एन क्या है, नंबर डेंसिटी है, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इस क्वेश्चन के लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन डी है, two by three N E naught, ठीक है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आइए देखते हैं next question. Question solid state का है दोस्तों, काफ़ी अच्छा ट्रिकी क्वेश्चन है, काफ़ी बच्चों ने इसको गलत भी किया होगा, I hope so. KCl potassium chloride has the NaCl type structure which is FCC with two atom basis, one at zero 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 and the other at one by two one by two one by two. ये तो डिफिनेशन दे रहा है दोस्तों, इसका प्रॉपर्टी दे रहा है। Assume that the atomic form factors of K plus and Cl minus are identical. दोस्तों ये वास्तव में सही इक्वल भी होता है, आइडेंटिकल है इनका जो एटॉमिक फैक्टर्स है दोस्तों। In an X-ray diffraction experiment on KCl, which of the following HKL peaks will be observed? इनमें से कौन सा HKL peaks observed किया जाएगा एक्सरे डिफ्रैक्शन अगर करेंगे हम लोग किसका, KCl का, ठीक है। तो दोस्तों आइए हम आपको कुछ पहले प्रॉपर्टी बताते हैं इसका, फिर आप खुद ब खुद आंसर कर लेंगे, इसको याद भी रखें। KCl does not follow the reflection of FCC because KCl जो ब्रेक होता है किसमें, K प्लस आयन और Cl माइनस आयन में, तो इसका जो दोस्तों एटॉमिक स्कैटरिंग फैक्टर होता है K प्लस आयन का और Cl माइनस आयन का वो बराबर होता है, आइडेंटिकल होता है, ऐसा क्वेश्चन में भी दे रखा है, ठीक है। तो इस यही कारण है कि इनका जो एटॉमिक स्कैटरिंग फैक्टर बराबर होता है दोस्तों दोनों आयन का, इसलिए in this case X-ray can not differentiate between two type of atoms, that is K plus and Cl minus. यही कारण है दोस्तों कि पोटेशियम और क्लोरीन एटम को डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाता है एक्सरे, तो इसीलिए KCl जो है वो FCC का रिफ्लेक्शन लॉज को फॉलो नहीं करता है। बहुत बच्चे यही गलती करते हैं, लेकिन हाँ NaCl जो है दोस्तों सोडियम क्लोराइड, वो FCC का रिफ्लेक्शन लॉ को फॉलो करता है। KCl follows the reflection of simple cubic with lattice parameter A by two. दोस्तों यही कारण है कि ये जो KCl है ये FCC का रिफ्लेक्शन फॉलो नहीं करता है, FCC स्ट्रक्चर होने के बावजूद भी ये सिंपल क्यूबिक का एटम जो रिफ्लेक्शन लॉ है उसको फॉलो करता है, लेकिन हाँ लेटेस्ट पैरामीटर उसमें ए लेते हैं तो इसमें one by A by two लेते हैं, उसका हाफ लेते हैं, ठीक है। यानी कि जब हम लोग एच के एल प्लेन लिखेंगे दोस्तों तो टू जो है उसमें रेसिप्रोकल लेते हैं जब अपन निकालते हैं मिलर इंडिसेस तब, तो ये वन ए बाई टू हमेशा टू ऊपर चला जाएगा, ठीक है, टू हमेशा एक ऊपर चला जाएगा। मतलब इसका मतलब हुआ दोस्तों कि अगर सिंपल क्यूबिक में किसी प्लेन का वैल्यू है वन जीरो जीरो तो इसका होगा टू जीरो जीरो, इसका अगर वन वन जीरो है तो इसका टू टू जीरो होगा, अगर वन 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 है तो इसका टू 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 होगा, क्योंकि आप देख पा रहे हैं सिंपल क्यूबिक में जब ए लेंगे तब इसमें ए बाई टू लेंगे। आप जब मिलर इंडिसेस निकालेंगे दोस्तों तब रेसिप्रोकल लेंगे तो ये ए का तो वन हो जाएगा, लेकिन ए बाई टू का कितना हो जाएगा दोस्तों, टू हो जाएगा। तो सिंपल क्यूबिक में जहाँ जहाँ वन आएगा वहाँ वहाँ एफ सी सी के सी एल में दोस्तों क्या आएगा, टू आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसमें वन को अगर प्लेन अगर वन कंटेन कर रहा है तो के सी एल का पिक नहीं हो सकता है, क्योंकि वो वन कंटेन नहीं करता है। तो ये भी गलत हो जाएगा, ये सिंपल क्यूबिक है, ये भी गलत हो जाएगा सिंपल क्यूबिक, ये भी गलत हो जाएगा सिंपल क्यूबिक का है। ये टू जीरो जीरो जो टू कंटेन करता है वो किसका होगा दोस्तों, के सी एल का होगा, ठीक है, क्योंकि ये एफ सी सी को ओबे नहीं करता है, ये सिंपल क्यूबिक का रिफ्लेक्शन ओबे करता है with lattice parameter not A, A by two, ठीक है। इसका मतलब जो टू कंटेन करेगा वही आंसर इसके लिए पॉसिबल हो सकता है, जिसमें टू नहीं हो तो बिल्कुल नहीं हो सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका दोस्तों क्या है, करेक्ट ऑप्शन है, इसको आप याद रखें। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, और ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Which one of the following graphs represent the derivative f prime x equal to df by dx of the function fx equal to 1 by 1 plus x square most closely? Graphs are symmetric and not drawn to scale. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे एक फंक्शन दिया हुआ है f x equal to one divided by one plus x square. अब अपने को बताना है कि इसका जो फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है that is f prime x equal to d f by d x, उसको कौन यहाँ में से बेस्ट रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे f prime x y axis में लिया गया है दोस्तों और एक्स को लिया गया है एक्स एक्सिस में। तो सबसे पहले डेरिवेटिव को निकाल लेते हैं, बहुत ही आसान है, डिफ्रेंसिएशन लगाएंगे। ये देखिए हमने डिफ्रेंसिएशन लगाया और f x equal to one by one plus x square किया जो दिया हुआ है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं प्राइम एक्स कितना निकल गया, minus one by one plus x square का होल स्क्वायर और जीरो प्लस टू एक्स, इसका वन प्लस एक्स स्क्वायर का वन का जीरो हो गया और एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो गया। तो ये फाइनली कितना हो गया, minus two x by one plus x square का होल स्क्वायर। आशा करता हूँ कोई डिफ्रेंसिएशन आता होगा। दोस्तों अब हम लिमिटिंग केस चेक कर लेते हैं। At x equal to zero f prime x is zero, ठीक है। जब एक्स जीरो है दोस्तों तो ये तो पता चल गया कि एफ प्राइम एक्स का वैल्यू कितना होगा, जीरो होगा। तो at x equal to zero f prime x zero होगा, मतलब जब ओरिजिन पे होगा एक्स तब एफ प्राइम एक्स भी ओरिजिन पे होगा। तो ये तो दोस्तों गलत हो गया क्योंकि at x equal to zero f prime x origin पे नहीं है, एक मैक्सिमम वैल्यू दिखा रहा है। ये पॉसिबल हो सकता है अभी ये पॉसिबल हो सकता है, ये हो सकता है और ये हो सकता है, क्योंकि तीनों में at x equal to zero f prime x is also zero, आप देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन अब देखते हैं सेकेंड लिमिटिंग केस लगाते हैं कि at x equal to infinity, at x tends to infinity दोस्तों एफ प्राइम एक्स का वैल्यू कितना होगा, वो होगा minus two x by x to the power four one by x square plus one का होल स्क्वायर। एक मिनट दोस्तों, ओके, ये देखिए आप लिमिटिंग सेकेंड लिमिटिंग केस देख रहे हैं, at x tends to infinity f prime x का वैल्यू कितना होगा, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि एफ प्राइम एक्स का वैल्यू कितना है, माइनस टू एक्स। और यहाँ पे आप देखिए हमने नीचे में क्या किया, एक्स स्क्वायर कॉमन लिया है, ठीक है। तो जब आप इस एक्स स्क्वायर को कॉमन लेंगे और बाहर में ऑलरेडी स्क्वायर है तो एक्स का पावर फोर बाहर आएगा, तो देखिए एक्स का पावर फोर बाहर आ गया, इस वन एक वन बाई एक्स स्क्वायर इसमें डिवाइड हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर की जगह ये कॉमन आ गया तो वन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने कॉमन ले लिया। ये देखिए एक्स एक्स यहाँ से कट गया तो minus two by x cube, x का power minus two plus one square बचा। अब यहाँ पे दोस्तों जब एक्स का वैल्यू जीरो रखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे एक्स क्यू ये जीरो का क्यू हो जाएगा, तो सॉरी इनफाइनाइट रखेंगे एक्स का वैल्यू जब, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इनफाइनाइट का क्यू वन बाई इन्फिनिटी ये पूरा टर्म को क्या बना देगा दोस्तों, जीरो बना देगा। तो और एक डाटा मिल गया कि when x tends to plus infinity f prime x is also zero. तो आइए फिर इस लिमिटिंग केस को भी यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग कि जब एक्स इन्फिनिटी होगा, इनफाइनाइट होगा, फिर से एफ प्राइम एक्स जीरो की ओर टेंड्स करेगा। तो देखिए आप यहाँ पे इस ऑप्शन को देखिए, जब एक्स टेंड्स टू जीरो हो रहा है दोस्तों, जैसे जैसे sorry x tends to infinity हो रहा है, एफ प्राइम एक्स कितना होते जा रहा है, जीरो होते जा रहा है। यहाँ पे भी जीरो होते जा रहा है, यहाँ पे भी जीरो होते जा रहा है, ठीक है। तो अब अपने को क्या देखना है दोस्तों कि जो इसका वैल्यू है किसी पर्टिकुलर x इक्वल टू हम लोग चेक कर लेते हैं, let x equal to one पे हम लोग इसका वैल्यू चेक करते हैं, देखते हैं वो किधर टेंड्स कर रहा है, ठीक है, नेगेटिव में या पॉजिटिव में। तो यहाँ पे देखिए हमने एक वैल्यू लिया है, रैंडम वैल्यू पे आप चेक कर रहे हैं। Let at x equal to one f prime x का कितना वैल्यू हो जाएगा दोस्तों, इसको आप वन रखिए जहाँ जहाँ एक्स था तो देखिएगा माइनस जीरो पॉइंट फाइव आएगा। इसका मतलब है कि जब at x equal to one होगा दोस्तों एफ प्राइम एक्स का वैल्यू जो है वो नेगेटिव में होगा, नेगेटिव वाई एक्सिस में, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप ऑप्शन में अगर देखेंगे तो positive x equal to one के लिए इसका value negative minus zero point five आ रहा है। आप यहाँ पे देखिए positive x equal to one पे इसका वैल्यू पॉजिटिव समथिंग है, तो ये तो नहीं हो सकता है, ये पहले ही खत्म हो चुका था। यहाँ पे भी आप देखिए positive x equal to one के लिए इसका जो वैल्यू है प्राइम एक्स का वो कुछ पॉजिटिव वैल्यू है, तो ये भी गलत है। ये ऑप्शन ए एक ऐसा ग्राफ है जिसमें positive x equal to one value के लिए जो है प्राइम एक्स का पिक है वो कहाँ पे नेगेटिव वाई एक्सिस में है, और वो माइनस जीरो पॉइंट फाइव मान लीजिए उसको। तो ये जो ग्राफ है दोस्तों इस तरह से ये सही आंसर है इस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का, और ऑप्शन ए हमारा क्या है दोस्तों इस तरह से सही आंसर है। तो जब भी इस तरह से ग्राफिकल क्वेश्चन है जैम में हर साल एक आते हैं, तो आप उसको इसी अप्रोच मेथड से आप उसको ठीक करने का या सॉल्व करने की कोशिश करें। आशा करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। आइए अपन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the radiation emitted by black body the ratio of the spectral densities at frequency 2 mu and mu will vary with mu h. दोस्तों इसमें कह रहा है कि ब्लैक बॉडी रेडिएशन में जो स्पेक्ट्रल डेंसिटीज होता है उसका at frequency 2 mu and at frequency mu का जो रेशियो होगा वो क्या होगा। आपके पास ऑप्शन है। तो सबसे पहले अपन अब याद देखते हैं कि ब्लैक बॉडी रेडिएशन में जो स्पेक्ट्रल डेंसिटीज होता है उसका फार्मूला क्या है। फिर उसमें एक बार टू म्यू रखेंगे, एक बार म्यू रखेंगे और जो आएगा सॉल्व करके उसका रेशियो ले लेंगे, ठीक है। दोस्तों जो ब्लैक बॉडी रेडिएशन में स्पेक्ट्रल डेंसिटी जो होता है U, which is the function of frequency mu and temperature T, let's say that is only U is equal to 8 pi mu square by C Q H mu by E का power H mu K T minus one, ये फार्मूला है, ठीक है। अब अपने को अब क्या करते हैं, जो म्यू वाला टर्म नहीं है क्योंकि अभी हम लोग को म्यू के रेस्पेक्ट में निकालना है तो बाकी को कांस्टेंट मान लेते हैं। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं एट पाई यहाँ से एच और यहाँ से C Q, eight pi H by C Q को हमने एक कांस्टेंट ए मान लिया और यहाँ पे देख सकते हैं एच बाई के टी जो है दोस्तों एक्सपोनेंशियल में उसको हमने क्या मान लिया, बी मान लिया, ठीक है, ताकि सॉल्व करने में आसानी हो। तो इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हैं ए क्या बन गया, ये कांस्टेंट डिफाइन करने के बाद ए म्यू क्यू बाई ए का power B mu minus one. दोस्तों अब अपने को इस स्पेक्ट्रल डेंसिटी यू का वैल्यू बताना है, रेशियो का वैल्यू बताना है at mu equal to two mu and mu equal to mu. तो यू का जो वैल्यू है एट टू म्यू कितना होगा, आप यहाँ से देखिए ए म्यू के जगह टू म्यू का होल क्यू, नीचे ई बी और म्यू के जगह टू म्यू माइनस वन। तो ये देखिए वो टर्म हमने यहाँ पे लिख दिया। एक बार उसके बाद उसी तरह यू का वैल्यू म्यू रख के, तो म्यू रखेंगे तो सेम टर्म आएगा, देखिए सेम टर्म रख दिया। आप देख सकते हैं कि कांस्टेंट ए और ए कट जाएगा दोस्तों, ऊपर में क्या बचेगा, टू म्यू का जो होल क्यू है वो कितना हो जाएगा, एट म्यू क्यू हो जाएगा और ये कितना बन जाएगा, ए का power two B mu minus one. ये टर्म दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये नीचे वाला सबसे नीचे वाला टर्म ऊपर चला जाएगा, तो ए का power B mu minus one वाला टर्म देखिए ऊपर आ गया और ये म्यू की टर्म जो है दोस्तों कहाँ रह जाएगा, नीचे रह जाएगा। अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि कुछ कुछ कट भी रहा है, म्यू क्यू और म्यू क्यू कट रहा है, ये म्यू का पावर थ्री न्यू का पावर थ्री कट रहा है, ठीक है। ये न्यू थ्री न्यू थ्री कट गया। अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये एट बचा सिर्फ, ये वाला एट और ये ई का power B mu minus one और नीचे में ई का power two B minus one, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये ई का power B nu minus one को हमने रहने दिया और नीचे में जो आप देख रहे हैं ई का power two B nu minus one, उसको हमने यहाँ पे देखिए क्या लिख दिया है, ए का पावर बी म्यू का होल स्क्वायर, ठीक है। ए का पावर बी न्यू का आप होल स्क्वायर करेंगे तो कितना बन जाएगा, ए का power two B nu minus one को हमने देखिए क्या लिख दिया, वन का स्क्वायर। दोस्तों ऐसा हमने इसलिए किया क्योंकि देखिए इसको अगर आप ए मान लेंगे तो ये ए का होल स्क्वायर हो गया, माइनस वन को अगर आप बी मान लेंगे तो बी का स्क्वायर, और A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, A minus B into A plus B. तो आसानी से अब हम लोग उस फार्मूला में इसको क्या कर सकते हैं, ब्रेक कर सकते हैं।
ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं ए का power B mu minus one को हमने रहने दिया और नीचे वाला को क्या तोड़ दिया हमने, ए माइनस बी यानी ए का power B mu minus one और ए प्लस बी यानी कि ए का power B mu plus one, ठीक है। अब आप यहाँ से देख सकते हैं ये हमने गलत यहाँ पे इसको काट दिया है, ये ई का power B mu minus one, E का power B nu minus one cut जाएगा। तो दोस्तों बचेगा क्या, सिर्फ एट डिवाइडेड बाई ई का power B mu plus one, ये वाला टर्म बच जाएगा, ठीक है। एट को रहने दिया और ई का power B nu plus one को अगर ऊपर ले जाएंगे तो इस पूरा का हॉल पावर कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस वन हो जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि एट क्या है, कांस्टेंट है, तो अगर इस कांस्टेंट को हटाएंगे तो ये जो इक्वल का साइन है दोस्तों किस में कन्वर्ट हो जाएगा, प्रोपोर्शनलिटी में कन्वर्ट हो जाएगा। और बचेगा क्या, ई का power B mu nu plus one का पावर माइनस वन। और चूंकि हमने बी को क्या डिफाइन किया था दोस्तों, एच बाई के टी। अभी हमने यहाँ पे देखिए बी को क्या डिफाइन किया था, एच बाई के टी। तो अब उस बी का वैल्यू को रखने का समय आ गया है, उसको हम लोग जैसे यहाँ पे रखेंगे एच बाई के टी तो ये क्या बन जाएगा, ई का power H mu by K T plus one और पूरा अंडर ब्रैकेट का पावर माइनस वन। तो इस तरह से जो हमारा स्पेक्ट्रल डेंसिटी का रेशियो है दोस्तों, at nu equal to two nu divided by at nu equal to nu is directly proportional to E का power H mu K T plus one whole to the power minus one. और इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो हमारा आंसर मैच कर रहा है वो ऑप्शन बी के साथ मैच कर रहा है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है दोस्तों क्या है, ऑप्शन बी है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आइए देखते हैं next question. Question number 24, consider a thin long insulator coated conducting wire carrying a current. Okay, question number 24 है, consider a thin long insulator coated conducting wire carrying current I. It is now wound once around an insulating thin disc of radius r to bring back on the same side as shown in the figure. The magnetic field at the center of the disc is equal to. दोस्तों यहाँ पे ये जो तार है, एक तार लिया जा रहा है, उसको एक डिस्क के तरह यहाँ पे एक राउंड किया जा रहा है और राउंड एक राउंड डिस्क का सर्कल बनाने के बाद फिर उसको उसी डायरेक्शन में बैक लाया जा रहा है। मतलब आप देख सकते हैं कि एक बार गोल तार को मोड़ा गया, फिर एक बार हाफ मोड़ा गया और ये फिर खुद में एक वायर है। तो यहाँ पे ये तीन पार्ट बन गया, ठीक है। ये कितना पार्ट बन गया, तीन पार्ट। इस तीनों पार्ट के चलते सेंटर पे क्या बताना है दोस्तों, मैग्नेटिक फील्ड बताना है और आई क्या है, करंट है। आपको बताते चले कि जो सेंटर मैग्नेटिक फील्ड होता है दोस्तों सर्कुलर कॉइल का, देखिए आप यहाँ पे हमने उसको तीन पार्ट में ब्रेक कर दिया है, तार इनफाइनाइट लेंथ का वायर है।
तो सेंटर पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा दोस्तों एक कॉइल के चलते, सर्कुलर कॉइल के चलते होता है mu naught I by two R, और ये किस तरह है, सेमी सर्कल है। तो सेमी सर्कल के लिए कितना होगा, mu naught I by two R को टू से डिवाइड कर देंगे। देखिए हमने वही क्या यहाँ पे वन बाई टू कर दिया, आधा हो जाएगा। और इनफाइनाइट वायर के लिए दोस्तों कितना होता है, mu naught four pi by two I R होता है। ये इनफाइनाइट वायर के लिए मैग्नेटिक फील्ड होता है दोस्तों आर डिस्टेंस पे। अगर आप आर रेडियस का एक सर्कुलर रूप खींचेंगे तो उसमें इस इनफाइनाइट वायर के चलते मैग्नेटिक फील्ड कितना होता है दोस्तों, mu naught four pi by two I R. अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो वैल्यू है इसको हमने क्या किया है, सिंप्लीफाइड किया है। ये देखिए mu naught I by two R common ले लिया तो यहाँ क्या बच गया, वन बचा, और यहाँ पे वन बाई टू बचा, प्लस यहाँ से देखिए टू टू काट दिया तो ये mu naught I by two R और ये वन बाई पाई बचा। अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये one plus one by two ये थ्री बाई टू बन गया, और यहाँ से भी mu naught I by two R हमने कॉमन ले लिया है तो ये प्लस वन बाई पाई वाला टर्म भी ऐड हो गया। अब हम और एक वन बाई टू का फैक्टर कॉमन लेना चाह रहे हैं दोस्तों, तो देखिए वो किस तरह हो जाएगा। ये वन बाई टू का फैक्टर भी बाहर लेंगे तो नीचे यहाँ बाहर हो जाएगा mu naught I by four R, और यहाँ बचेगा और यहाँ बचेगा, यहाँ टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा चूँकि नीचे टू है नहीं, हमने कॉमन लिया है, तो ये बन जाएगा टू बाई पाई। तो यानी कि सेंटर पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा दोस्तों इस सिस्टम का वो कितना हो जाएगा, mu naught I by four R three plus two by pi. और हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी। बहुत ही आसान क्वेश्चन था मैग्नेटोस्टैटिक का। ग्रिफिथ, डीजे ग्रिफिथ की अगर आप EMT की बुक फॉलो कर रहे हैं तो उसमें भी इस तरह के क्वेश्चन पड़े हुए हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और इस क्वेश्चन का जो बेस्ट ऑप्शन है दोस्तों है option B. Next question optics है दोस्तों। Consider two coherent point source S1 and S2 separated by a small distance along a vertical line and two screens P1 and P2 placed as shown in the figure. Which one of the choice choices represents the shapes of the interference fringes at the central regions on the screens? दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि S1 S2 क्या है, दो पॉइंट सोर्स है, और P1 और P2 क्या है, दो स्क्रीन है। अब आपको बताना है कि इस दोनों सोर्स के चलते जो आ, फ्रिंज बनेंगे उनका पैटर्न क्या होगा इस P1 स्क्रीन पे और इस P2 स्क्रीन पे। तो ये P1 P2 स्क्रीन, इस P1 को आप भूल जाएंगे तो ये तो आपको देखा देखा लग रहा है, आपने YDS इंटरफेरेंस पढ़ा होगा तो आप इसको बता सकते हैं कि यहाँ पे जो बनेंगे वो स्ट्रेट लाइन बनेंगे, ये तो कंफर्म है। आपने YDS का सेटअप कुछ इसी तरह पढ़ा होगा, ठीक है। वहाँ पे जो दोस्तों फ्रिंज बनते हैं वो स्ट्रेट लाइन बनता है, ठीक है। तो P2 में क्या बनेगा भैया, स्ट्रेट लाइन बनेगा। इसको एलिमिनेशन मेथड से ही अपन सॉल्व कर लेंगे। तो जहाँ पे P2 में स्ट्रेट लाइन नहीं है उसको पहले हटा लीजिए।
जैसे ऑप्शन बी गलत हो गया, उसमें कह रहा है कि सर्कुलर ऑन पी टू गलत है, और डी में भी कह रहा है कि सर्कुलर ऑन पी टू तो गलत है, बचा सिर्फ ए बचा और सी बचा। अब इसी दो में से एक होगा, ठीक है दोस्तों। Circular on P one and straight line on P two, straight line on P one and straight line on P two. देखिए पी वन में स्ट्रेट लाइन तो नहीं बन सकता है, क्यों नहीं बन सकता है? क्योंकि पोजीशन दोस्तों चेंज होने पे ये पी टू के ठीक परपेंडिकुलर में पी वन है, और पोजीशन चेंज होने पे जो पाथ डिफरेंस का, कांस्टेंट पाथ डिफरेंस का जो लोकस है दोस्तों वो भी चेंज हो जाता है। तो यानी पी वन पे स्ट्रेट लाइन बनने वाला नहीं है। तो ऑप्शन सी इस तरह से ये भी क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। तो जो करेक्ट ऑप्शन बचा वो क्या बच गया, डी। ये हो गया एलिमिनेशन मेथड। आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। कई बार एलिमिनेशन मेथड लगाना पड़ता है कॉम्पिटिटिव एंट्रांस में, तो आप इनको ध्यान में रखें, बहुत बार ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। इसका लॉजिक वही है कि locus of constant path difference is circular on this and straight line on this P two, ठीक है। तो इस तरह से इसका ऑप्शन करेक्ट क्या है दोस्तों, ए है। आइए देखते हैं next question. Next question, question number 26. The electric field of an electromagnetic wave is given by E is equal to 2k cap minus 3j cap into 10 to the power minus 3 sin 10 to the power 7 x plus 2i plus 3z minus beta t. The value of beta is where c is the speed of light. एक इलेक्ट्रिक फील्ड का इक्वेशन दिया हुआ है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी का क्वेश्चन है, और इसमें यहाँ पे जो आपको ये बीटा दिख रहा है उस बीटा का वैल्यू पूछा है in terms of c where c is the speed of light. तो देखिए हमने सबसे हम क्या करेंगे, सबसे पहले इलेक्ट्रिक फील्ड का जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है उसको याद करेंगे। दोस्तों इलेक्ट्रिक फील्ड का स्टैंडर्ड इक्वेशन ये होता है E is equal to E naught n cap sine k dot r minus omega t. तो उस फॉर्म में इसको सबसे पहले लिखने की कोशिश करते हैं। देखिए ये ई नॉट का वैल्यू है, सॉरी ये एन कैप का वैल्यू है, ये ई नॉट है, ये साइन है, और ये टेन का पावर सेवन। अब इसको हम लोग के डॉट आर और ये देखिए माइनस ओमेगा टी, ठीक है, माइनस ओमेगा टी, तो ओमेगा की जगह बीटा है और ये टी का टी है, ठीक है। लेकिन ये टेन का पावर सेवन जो है इस पूरा टर्म में मल्टीप्लाई है, तो यहाँ भी टेन का पावर सेवन क्या होगा दोस्तों, मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो आप इसको यहाँ से आप देख सकते हैं हमने उसको लिखा है I plus two j plus three k dot x i plus y j plus x i cap plus y j cap plus z k cap minus beta t, और ये टेन का पावर सेवन कॉमन है। तो आप जब इस ऊपर वाला इक्वेशन को दोस्तों, ऊपर वाला इस इक्वेशन वन को और इसको जब आप कंपेयर करेंगे तो आप देखेंगे कि जो ओमेगा का वैल्यू है, ठीक है, ये टेन का पावर सेवन और यहाँ पे ये बीटा, तो टेन का पावर सेवन और ये बीटा, तो ओमेगा टी का काम करेगा ये, तो ओमेगा की जगह क्या होगा, टेन का पावर सेवन इंटू बीटा, तो ओमेगा का वैल्यू हो गया टेन का पावर सेवन इंटू बीटा। और आप देख सकते हैं यहाँ से कि जो हमारा के का वैल्यू है दोस्तों, एक सेकेंड, के का जो वैल्यू है के वेक्टर का वो कितना होगा, टेन का power seven I cap plus two J plus three K cap. ये टेन का पावर सेवन तो यहाँ दोनों से ये मल्टीप्लाई है, और ये क्या है दोस्तों, ये के है डॉट ये पोजीशन वेक्टर आर है। पोजीशन वेक्टर आर हमेशा क्या होता है, X I cap plus Y J cap plus Z K cap. तो हमने इसको इस फॉर्म में लिखा है, के डॉट आर के फॉर्म में उसको आप मल्टीप्लाई करेंगे, डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो ये आ जाएगा X plus two I plus three Z, X plus two I plus three Z आ जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए के का वैल्यू कितना हो गया, I cap plus two J cap plus three K cap और ये टेन का पावर सेवन। तो इस तरह से हमारे पास ओमेगा का वैल्यू आ गया बीटा टेन का पावर सेवन और के का वैल्यू आ गया टेन का power seven I cap plus two J cap plus three K cap. अब इस के का अपने को मैग्नीट्यूड चाहिए चूँकि वेक्टर फॉर्म में, तो उसका मैग्नीट्यूड, अच्छा मैग्नीट्यूड निकालने से पहले हम सीधा ही उसको डायरेक्ट सॉल्व कर लेते हैं। दोस्तों आपको मालूम होगा कि जो स्पीड, चूँकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Wave है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक Wave का स्पीड कितना होता है दोस्तों, स्पीड ऑफ लाइट सी के बराबर होता है वैक्यूम में। तो जिसका जो स्पीड होगा सी, उसका फार्मूला क्या होता है दोस्तों, ओमेगा बाई के होता है। तो ओमेगा का वैल्यू बीटा इंटू टेन का पावर सेवन है और के वेक्टर का अपने को मैग्नीट्यूड चाहिए तो ये के है तो इसका मैग्नीट्यूड टेन का पावर सेवन देखिए बाहर में ही रह गया, और इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा दोस्तों, root under one square I का कोफिशिएंट का square plus two square that is the J का कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस थ्री स्क्वायर यानी कि के का कोफिशिएंट का स्क्वायर, ठीक है। तो ऊपर में बीटा टेन का पावर सेवन हो गया और नीचे में क्या हो गया दोस्तों, टेन का power seven root under one plus four plus nine. तो ये बीटा इंटू टेन का पावर सेवन ऊपर में रह गया और नीचे में टेन का पावर सेवन और ये nine plus four plus one root fourteen हो गया। आप देख पा रहे होंगे टेन का पावर सेवन टेन का पावर सेवन कट गया, तो हमारे पास सिर्फ बचा क्या, ऊपर में बीटा और नीचे में रूट फोर्टीन। ये सी इक्वल टू आ गया बीटा बाई रूट फोर्टीन। यहाँ से दोस्तों अगर आप बीटा का वैल्यू निकालेंगे तो कितना आएगा, under root fourteen into C, यानी बीटा का correct option in terms of C is under root fourteen C. इस प्रकार से इस क्वेश्चन का जो आंसर है दोस्तों वो है हमारा ऑप्शन ए। बहुत ही आसान क्वेश्चन था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी से, question A root under fourteen C. आशा करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आया होगा और इसी के साथ इस लेक्चर को समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोविड नाइन्टीन सिचुएशन से अपने आप को बचाए रखिए। Thank you so much.